हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे channel best study centre for mechanical engineering पर। आज का जो टॉपिक है वो है welding. इसकी पहली मैं जो दो वीडियो बना चुका हूँ, मैं एक मेटल जॉइनिंग के ऊपर भी बना चुका हूँ और दूसरी मैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के ऊपर भी बना चुका हूँ, तो प्लीज़ आप उसको देख लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूँगा, तो प्लीज़ देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले तो देख लेते हैं कि ये welding क्या होता है। अब welding क्या है? welding जो है एक मेटल जॉइनिंग प्रोसेस का एक पार्ट है, ठीक है। मेटल जॉइनिंग प्रोसेस का एक पार्ट है। इसमें क्या होता है, इसमें हम दो या दो से ज़्यादा मेटल को, ठीक है, जैसे ये, ये एक मेटल है, ठीक है, और इसके साथ में ये एक और मेटल है, ये दो मेटल हो गए, मेटल नंबर वन और मेटल नंबर टू। इस मेटल को जो है हम जॉइन कर सकते हैं किससे, बाय एप्लीकेशन ऑफ हीट। मतलब हीट के थ्रू जो है हम इन दो पार्ट को जॉइन करेंगे विद और without the application of pressure, flux and filler material. ये जो है इसकी बेसिक डेफिनेशन है, मैं आपको वापस से बता देता हूँ। Welding is a process in which two or more than two metals are join by the application of heat with or without application of pressure, flux और, अ, फ्यूजन फिलर मटेरियल, ठीक है। तो welding में क्या होता है कि हम दो पार्ट हैं, दो मेटल हैं, दो या दो से ज़्यादा मेटल हैं, तो हम उसको जॉइन करते हैं हीट के एप्लीकेशन से। ये जो वर्ड है हीट, इस इसको जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब welding जो है बिना हीट के हो ही नहीं सकती। अब welding के अंदर क्या होता है कि जो हमारे ये मेटल है, ठीक है, अब ये मेटल की ये एज को हमको ज्वाइन करना है, तो यहाँ पे हम जो है इस मेटल को जो है मेल्ट करेंगे, मेल्टिंग टेम्परेचर तक इसको गर्म करेंगे, ठीक है। और उसके बाद इसके अंदर हो, अगर जैसे मैंने क्या बोला, विद और without application of filler metal, flux and pressure. अब चाहें तो हम जो दूसरा मेटल है वो इस गैप के अंदर भर सकते हैं, चा-, चाहे जो हमारा मेटल है जो आर्क प्रोड्यूस कर रहा है वो भी जो मेल्ट होके खुद ही जो है मेल्ट हो जा रहा है और फिर वहीं पे ही वो खुद जो है फिल हो जा रहा है। तो अब फ्लक्स, अब फ्लक्स क्या है, फ्लक्स जो है यूज़ होता है welding रॉड्स के अंदर, ठीक है, और इसके बिना भी हम welding कर सकते हैं, इसके थ्रू भी कर सकते हैं। और प्रेशर हम चाहें तो, अ, विद प्रेशर भी कर सकते हैं, विदाउट प्रेशर भी कर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ welding। Welding की क्या-क्या क्लासिफिकेशन है। Welding का सबसे पहला क्लासिफिकेशन है गैस welding, ठीक है। फिर गैस welding के बाद है आर्क welding, आर्क welding के बाद रेजिस्टेंस welding, रेजिस्टेंस के welding के बाद है solid state welding, solid state welding के बाद है थर्मिट welding, और ऐसे ही बहुत सारी वेल्डिंग्स जो हैं हमको यूज़ होती हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के अंदर किसी भी दो या दो से ज़्यादा मेटल को ज्वाइन करने के लिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अब अगली वीडियो जो आ रही है वो आ रही है हमारी रेजिस्टेंस welding के ऊपर, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, ऐसे ही मस्त मस्त वीडियोस आती रहेंगी। So thank you for watching this video.